तो आज इस वीडियो के अंदर हम आपको डिटेल्स में स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। अगर आपके पास कोई भी आपको मैसेज सेंड करता है, मैसेज आने के बाद अगर आपका वो मैसेज कुछ इस तरीके से डिलीट हो जाता है और उस मैसेज को आप नहीं देख पाते हैं या उसे आप रीड नहीं कर पाते हैं और आपका सारा का सारा मैसेज इस तरीके से डिलीट हो जाता है, तो आप अपने whatsapp पर आने वाले मैसेज को कैसे आप रीड करेंगे, कैसे आपको देखने को मिलेगा अगर सामने वाला पर्सन डिलीट कर देता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर हम आपको यहाँ पर दिखाते हैं, इसमें हम अपना whatsapp ओपन कर लेते हैं। whatsapp हमारा यहाँ पर ओपन हो चुका है। ओपन होने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है कि एक मैसेज सेंड करना है। जैसे कि हम इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ से एक मैसेज सेंड करते हैं, जहाँ पर देखेंगे ही मैंने सेंड किया। यहाँ पर नीचे आते हैं तो यहाँ पर देखेंगे कि हमारे इस फ़ोन में यहाँ पर ही आ चुका है, यानी कि हमारे का ये कॉन्टेस्ट हमें यहाँ पर मैसेज सेंड कर रहा है। अब आपको दिखाते हैं, जैसे हम इसे यहाँ से बैक करेंगे, कट कर देंगे। कट करने के बाद अपने इस फ़ोन से फिर से हम एक मैसेज सेंड करते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर सेंड करेंगे हेलो, हम यहाँ पर हेलो लिखकर सेंड कर देते हैं। सेंड करने के बाद यहाँ पर देखेंगे हमारा ये सेंड हो चुका है और हमारे इस फ़ोन के अंदर यहाँ पर देखेंगे कि हमारे इस फ़ोन के अंदर आ भी चुका है। हम यहाँ से इसे अनलॉक करेंगे। अनलॉक करने के बाद यहाँ पर देखेंगे कि हमारे फ़ोन के अंदर यहाँ पर एक मैसेज यहाँ पर आ चुका है, ये यहाँ पर देखेंगे। अब यहाँ से इसे कट करते हैं, फिर से हम यहाँ पर एक मैसेज सेंड करते हैं। अब हम यहाँ से सेंड कर देते हैं कहाँ, और उसके बाद भेजेंगे कहाँ पर हो, तो हम यहाँ लिखेंगे कहाँ पर और उसके बाद हो, और यहाँ से सेंड करेंगे। सेंड करने के बाद देखेंगे हमारे पास फिर से इस इस फ़ोन के अंदर ये मैसेज आ चुका है। अब क्या करते हैं, क्योंकि इसके अंदर अभी तो मैंने नहीं देखा है ये मैसेज, तो यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि इसमें रीड का भी ऑप्शन नहीं आ रहा है, यानी कि ग्रीन टिक भी यहाँ पर नहीं आ रहा है। तो अब यहाँ पर हम आपको बताने वाले हैं, जैसे कि हम इस मैसेज को यहाँ से डिलीट कर देते हैं। इस तरीके से हम सेलेक्ट करेंगे इस तरीके से, और यहाँ से आपको डिलीट के इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, डिलीट फॉर एवरीवन पर क्लिक करेंगे। यहाँ से मैसेज ये हमारे डिलीट हो चुके हैं। अब यहाँ से बैक आते हैं। कुछ इसी तरह से आपके फ्रेंड आपको मैसेज सेंड करते हैं और उस मैसेज को आप नहीं देख पाते हैं और आपका वो मैसेज डिलीट हो जाता है। जैसे कि मैंने आपको लाइव दिखाया, क्योंकि मैंने अपने इस फ़ोन से मैसेज सेंड किया, इसमें मैंने देखा भी नहीं अपना whatsapp ओपन करके। जब मैंने नहीं देखा तो ये मैसेज यहाँ से डिलीट हो गया है। और अब देखते हैं अपने whatsapp में जाकर, अब whatsapp में जाते हैं और यहाँ पर उस अकाउंट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर भी देखेंगे कि आपका whatsapp से मैसेज यहाँ पर डिलीट हो चुका है। अब इस डिलीट हुए मैसेज को आप कैसे देखेंगे बिना एप्लीकेशन से, तब आपको इस वीडियो के अंदर हम आपको एक ऐसा ट्रिक बताएंगे जहां से आप डिलीट हुए मैसेज को आप देख सकते हैं। किसी एप्लीकेशन को भी आपको डाउनलोड नहीं करना पड़ेगा। आपको यहाँ पर क्या करना होगा वो आपको ध्यान से देख लेना है। हमारा लाइट चला गया है, अपने हिसाब से आपको मैनेज करना है, ध्यान से देखते रहिए, आपको पता चल जाएगा। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में इसे कट करना है। कट करने के बाद अपने फ़ोन के अंदर आपको अपना सेटिंग ओपन कर लेना है। जैसे आप सेटिंग को ओपन करेंगे, थोड़ा सा नीचे आएंगे, मिल जाएगा नोटिफिकेशन, आप इस पर क्लिक करिए। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, थोड़ा सा नीचे आएंगे, यहाँ पर मिल जाएगा एडवांस सेटिंग, आप इस पर क्लिक करिए। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आ जाएगा नोटिफिकेशन हिस्ट्री, आप इस पर क्लिक करिए। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे कि यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे व्हाट्सएप में हमारे इस फ़ोन से, यानी कि जो भी आपका फ्रेंड होगा उस फ़ोन ने हेलो भेजा, जो मैंने आपको यहाँ पर दिखाया भी था कि मैं यहाँ पर हेलो भेज रहा हूँ। और उसके बाद यहाँ पर देखेंगे कहाँ पर हो, मैंने इस फ़ोन से अभी कहाँ पर भी मैंने भेजा था ताकि आपको देखने को मिले, और उसे मैंने फिर डिलीट कर दिया। डिलीट करने के बाद हमारे यहाँ पर व्हाट्सएप से यहाँ पर डिलीट हो गया है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। और फिर भी हमारे वो मैसेज हमें यहाँ पर शो हो रहे हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आया हुआ है हेलो और कहाँ पर हो। तो जैसा कि आपको देखने को मिल रहा होगा कि whatsapp ke delete message भी हमें यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। अगर आपका कुछ समय हो गया है तो आप नीचे आएंगे और नीचे भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप whatsapp ke delete message आसानी से आप रीड कर पाएंगे, आसानी से आपको देखने को मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही, और वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।